एक रोमांचक दिन की शुरुआत हो गई। छुट्टी के दिन आए और रोहन, रिया, अनीता और अर्जुन ने बड़े उत्साह से रेलगाड़ी स्टेशन की ओर रवाना हो गए। स्टेशन पर पहुंचकर उन्होंने टिकट काउंटर की ओर बढ़ा और अपनी टिकटें खरीदी। फिर वे अपनी सीटों की ओर बढ़े, जहां से उनकी रेलगाड़ी जाने वाली थी। रोहन ने कहा।
देखो, हमारी रेलगाड़ी आ रही है।
रिया ने खुशी से बोला।
हाँ, ये वास्तव में बहुत मज़ेदार होगा।
अर्जुन ने खुशी से बोला।
हाँ, हमें पर्यटन का मजा लेने को मिलेगा।
अनीता ने हंसते हुए कहा।
हाँ, और हम सभी अपने स्नेहियों के साथ मज़ा करेंगे।
रेलगाड़ी आ गई और उन्होंने अपनी सीटों पर बैठ लिया। उन्होंने खिड़की से बाहर की ओर झांका और खुशी से हंसे। रिया ने हंसते हुए कहा।
हाँ, वहाँ अच्छा लग रहा है।
अर्जुन ने उत्साह से कहा।
हाँ, मुझे उस गांव में घूमना है।
अनीता ने उन्हें ध्यान देते हुए कहा।
हाँ, और हम सब मिलकर वहाँ खेलेंगे।
इस रूपांतर में बच्चों ने अपने रेलगाड़ी की सफर का आनंद लिया और एक दूसरे के साथ मस्ती की। उन्होंने नए अनुभवों को खुशी से स्वीकार किया और सफर के मध्य से गुजरे और उनके दिल में खुशी का आलंबा बना।